दर्ती पर मिला 5,000 साल पुराना भूतिया शहर जानिए इस जगह के बारे में दुनिया में कई ऐसी जगहें हैं जिनकी बारे में किसी को पता नहीं है ये जगहें अपने आपने किसी रहस्य से कम नहीं है हर जगह का अपना एक इतिहास होता है समय समय पर ऐसी जगहों के बारे में जानने को मिलता है जहां सत्यों पहले किसी रा किसी सभ्यता का अस्तित्व रहा है मोहिंज़तारों और हरपा जैसी जगहें इस बात का सबूत है कि सालों पहले भी शहरों और नगरों का अस्तित्व रहा तकनीक के विकास के साथ ही छिपी जगहों के बारे में भी जानने को मिल रहा है अब इसी कड़ी में गूगल मैप की मदद से एक ऐसी शहर का पता चला है इस शहर के बारे में कहा जा रहा है कि ये लगभग 4,000 साल पुराना और भूतिया है जहां हजारों लोग भी रहते थे इराग में इस रहस्य में शहर को खोचा गया है जो रीट में डूबा हुआ था जानकारों का कहना है कि शहर के मिलने से कई रहस्यों को सुलचाने में मदद मिलेगी इतिहासकारों का मानना है कि धर्दी पर कुछ ऐसी सभ्यताएं हैं जो पांच हजार साल पुरानी है अब जो चार हजार साल पुराना मिला शहर है वो निश्चित तौर पर किसी पुरानी सभ्यता का शहर है 4000 साल पहले इस शहर को उरू की नाम से जाना जाता था मिली जांकारी के मुताबेक उस समय इस शहर की कुल आबादी लगभग 65,000 हुआ करती थी सबसे रोचक तथ्य ये है कि उस समय उरू सबसे अधिक आबादी वाला शहर हुआ करता था हाला कि इतिहास में दिलचस्पी रखने वालों के लिए ये शहर बेहद महवतपूर्ण है एक मीडिया रिपोर्ट के अनुसार जहां पर ये शहर मिला है उसका नाम उस समय दक्षणी मैसोपतेमिया था लेकिन अब इसे दक्षणी इराग के नाम से जाना चाता है अगर आपको ये विडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और इसी तरह के और इंट्रेस्टिंग विडियोस देखने के लिए हमारी चैनल को अभी सब्सक्राइब करें